बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। अल्लाह का शुक्र है, हम सब भी अच्छे हैं और आप सबके लिए भी दुआ करते हैं। अल्लाह ताला आप सबको भी खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। सबसे पहले दुआएँ, उसके बाद फिर रेसिपी, क्योंकि दुआएँ बहुत ज़रूरी हैं। तो आज हम बना रहे हैं दाल में की दुल्हन। तो बहुत से लोग इसे दाल में की दुल्हन भी बोलते हैं और बहुत से लोग इसे दल पिट्ठा भी बोलते हैं, दाल पिट्ठी भी बोलते हैं, जो यूपी बिहार की फ़ेमस है। तो इसके लिए हमें कुछ नहीं करना है, नॉर्मल सी दाल लेनी है और जैसे नॉर्मल हम बनाते हैं दाल को, सेम वैसे ही हमें दाल को बना के तैयार करना है। दाल आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, अगर आपको रहर दाल पसंद है, सिर्फ मूंग दाल पसंद है, जो भी दाल पसंद है। तो मैं यहाँ पे मिक्स दाल ले ली हूँ, हल्दी नमक ले ली हूँ। इन सबको अच्छे तरीके से धुल के हल्दी नमक डाल के इसको बॉयल करने के लिए चढ़ा देते हैं। उसके बाद स्टार्ट करते हैं आटा लगाना। आटा भी बहुत सिंपल तरीके से लगाएंगे हम, सिर्फ आटा लेंगे, आटा में हम डालेंगे हल्का सा नमक और बहुत टाइट आटा लगाना है हमें, क्योंकि इसकी जो हमें सेप देनी है वो सेप देने में बहुत इजी हो जाएगा अगर हम टाइट आटा लगाएंगे तो। और वैसे भी आप लोग जान रहे हो कि इस समय मैं मैके आ गई हूँ और मेरा ट्राईपोड छूट चुका है घर पे, तो मेरा वीडियो बनाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जा रही है। तो कोई बात नहीं, नया ट्राईपोड लेंगे और आप लोग के लिए अच्छे से वीडियो बना के लाएंगे। तो यहाँ पे क्या किया मैंने, अच्छे से टाइट आटा लगा लिया है और टाइट आटा लगाने के बाद में कुछ देर के लिए इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ दूँगी। पाँच से दस मिनट जब तक हमारा आटा टाइट होता है तब तक हम दाल को देख लेते हैं कि दाल कहाँ तक प्रोसेस पर है। तो दाल का जो प्रोसेस है वो चल रहा है और उसके बाद अब हम यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं। जो हमने आटा लगा कर रखा था उससे सेप देने की तैयारी करते हैं। तो सेप देने के लिए मैंने क्या क्या, क्या किया, आटा अच्छा टाइट था तो उसे मैं बेलन चौकी पर अच्छी तरीके से बेल लेती हूँ। बेल के आप जितना बड़ा चाहे उतना बड़ा सेप बना सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं तो घर पे रहती हूँ अपने ससुराल पे, तो मैं तो अपने काउंटर टॉप पे ही बेलती हूँ और बट यहाँ मुझे सेल मतलब इस तरीके से बेलना पड़ता है। तो यहाँ पे मैंने जितना बड़ा मेरा चौकी बेलन है उस हिसाब से मैं बड़ा सा लोई बड़ा सा रोटी बना कर रेडी कर ली हूँ। और अब इसे करेंगे कट, कट करेंगे, फिर सेप देंगे और फिर बनाएंगे दाल में की दुल्हन। तो <laughs> जब इस रेसिपी को मैंने पहली बार अपने घर पे बनाया था ससुराल में, तो मैंने कहा ये दाल में की दुल्हन है, वहाँ पे नहीं खाई जाती थी, वहाँ पे बनाई भी नहीं जाती थी और नाम क्या है वहाँ पे वो भी मैं नहीं जानती थी। तो जब मैंने बच्चों से कहा कि आज मैंने दाल में की दुल्हन बनाई, तो बच्चे बहुत एक्साइटेड हो गए खाने के लिए भी और देखने के लिए भी कि ऐसा कौन सा रेसिपी है। तो आइए आप लोगों को भी दिखाते हैं कि ऐसी कौन सी रेसिपी है जिसे खाने के लिए और देखने के लिए बच्चे एक्साइटेड थे। शायद आप भी एक्साइटेड हो जाएंगे क्योंकि नाम देखकर। और सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आपको शुगर बीपी है, अगर आप वेट लूज़ कर रहे हैं या आप कुछ हेल्दी खाना चाहते हैं, तो इससे बेस्ट ऑप्शन आपको बिल्कुल नहीं मिलेगा। इसमें कोई भी फैट बढ़ाने वाली चीज़ें नहीं हैं, कोई भी ऐसा चीज़ नहीं है जिससे आपका फैट बढ़ जाए। तो देखते हैं कि फाइनली रेसिपी कैसे बनती है। और हमारा आज का कैमरामैन सही नहीं है, कभी वो लाइट चालू कर दे रहा है तो लाइट बंद कर दे रहे हैं, तो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो रही है। खैर सबको प्रॉब्लम होती है first first time video shoot करने में तो अभी मेरा कैमरा मैन सही नहीं है। कोई बात नहीं, आप लोग इग्नोर कीजिएगा, बस रेसिपी पे कॉन्सेंट्रेट कीजिएगा। तो फ़िलहाल मैं यहाँ पे सेप दे देती हूँ। सेप भी मैं आपको अच्छी तरीके से मतलब सेप कैसे देना है वो भी चीज़ मैं आप लोग को दिखा देती हूँ। तो मैं पहले ये बता रही थी कि हेल्थ के हिसाब से बहुत बेस्ट है ये तो अगर आप लोग डाइटिंग पे हैं या आपके घर में कोई शुगर बीपी वाला पेशेंट है तो आप ये रेसिपी उनको बना के ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि इसमें कोई भी ऐसा वेस्ट मटेरियल मैंने नहीं डाला है या कोई भी ऐसी चीज़ें नहीं ऐड की है जिससे आपके वेट को लेके प्रॉब्लम हो या आपके हेल्थ को लेके कोई प्रॉब्लम हो। सिर्फ़ दाल है और आटा है, इसके अलावा कुछ ऐसा नहीं है तो ऐसे करके सेप देना। बस एक बार यहाँ से राउंड करना है और एक बार यहाँ से बस दो बार ज्वाइंट करना है, आपका फ्लावर कंप्लीट। एक बार ज्वाइन ऐसे करना है, एक बार ज्वाइन ऐसे करना है और आपका फ्लावर हो जाएगा रेडी। तो आप ध्यान दीजिएगा कि किस तरीके से मैं फ्लावर को रेडी कर रही हूँ। एक बार फर्स्ट में राउंड की और एक बार साइड से राउंड की, ये देखिए, एक बार फर्स्ट में राउंड की, एक बार साइड से राउंड की, मतलब एक बार सीधा करना है, एक बार उल्टा करना है, तो ये भी एक राउंड बन जाएगा। तो आपको जैसा भी शेप पसंद है आप ऐसा शेप यहाँ पे दे सकते हैं और यूज कर सकते हैं अपने मन के अकॉर्डिंग। बट ये ये रेसिपी आपके बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। मेरे बच्चे तो बहुत इंजॉय करके खाते हैं इस रेसिपी को। और यहाँ पे जो मेरा फाइनल लुक है वो रेडी होने का, वो मैं आप लोग को दिखा देती हूँ। तो इसका जो फाइनल लुक है वो इस तरीके का है। मैंने कुल मिला के चार या पाँच रोटी बेली थी और उसी में मैंने इन सब चीज़ों को ऐड किया था, बना के रेडी कर लिया है। चार से पाँच रोटी लगी है और चार से पाँच लोगों के खाने के लिए इनफ है। यहाँ पे दाल बन के रेडी हो गया है। सिर्फ हल्दी नमक डाल के दाल को मैंने बॉईल कर लिया है। अब अच्छी तरीके से दाल बॉईल हो चुका है तो उबलती हुई दाल में आपको इसको डालना है। बहुत से लोगों का कहना रहता है कि क्या इसे हम डालेंगे तो ये आटा के जैसे घुल नहीं जाएगा? बिल्कुल नहीं घुलेगा। अगर दाल अच्छे से बॉईल हो रहा है और इस तरीके का टाइट आटा सान के आप सेप बना के उसमें ऐड कर रहे हैं तो बिल्कुल भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ट्राई करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, आपको इसका टेस्ट कैसा लगा, आपके हेल्थ के अकॉर्डिंग ये कैसा था, ताकि मुझे नेक्स्ट रेसिपी आप लोग के लिए लाने में ईजी हो जाए। तो देखिए कितनी अच्छी तरीके से ये रेसिपी, अब इसे दो से चार मिनट तक हम इसी तरीके से छोड़ देंगे पकने के लिए, क्योंकि हमारा जो आटा है वो कच्चा है। तो दाल के बॉईल होने की वजह से आटा जो है अच्छी तरीके से पक के रेडी हो जाएगा। यहाँ पे मैंने ले लिया है जीरा, लहसुन और मिर्ची, इसको तड़का लगाने के लिए। तो तड़का में भी आप अपने हिसाब से टमाटर और प्याज भी डाल सकते हैं, बट हमारे यहाँ पसंद नहीं किया जाता, इसलिए मैं सिर्फ जीरा, लहसुन और मिर्ची से तड़का लगा रही हूँ। यहाँ पे मैंने ले लिया है सरसों का ऑयल। सरसों ऑयल इसलिए क्योंकि यूपी बिहार को सरसों ऑयल कुछ ज़्यादा ही पसंद आता है। यूपी बिहार के लोगों को स्वाद के हिसाब से सरसों ऑयल ज़्यादा यूज करते हैं। यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है जीरा, जीरा के बाद लहसुन और लहसुन के बाद मिर्ची। मैंने जैसे पहले भी आप लोग को बताया, अगर आपको टेस्ट और ज़्यादा बढ़ाना है तो आप प्याज और टमाटर भी ऐड कर सकते हैं। प्याज, टमाटर, जीरा, लहसुन, मिर्ची सब ऐड करने के बाद तब आप इसको तड़का लगा सकते हैं। बट ऐसे सिंपल भी बहुत अच्छा लगता है, हमारे घर में तो बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है। और ये इतना इजी रेसिपी है कि इसे आप ब्रेकफास्ट में, शाम में या नाइट में खाने के लिए भी बना सकते हैं। ये फ़िलहाल हम नाइट में खाने के लिए बना रहे थे। तो हमारा ये बन के हो गया है रेडी। अब हम इसका फाइनल लुक आप लोग को दिखाते हैं कि ये खाने में कैसा लगता है और देखने में कैसा लगता है। तो हमारा जो दाल में की दुल्हन है वो बन के हो गई है तैयार।
तो thank you watch for my video. Bye bye, अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा, नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिएगा और रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। आपके एक शेयर करने की वजह से मुझे तो मोटिवेशन मिलेगा ही मिलेगा, शायद आपके कोई करीबी का कोई हेल्प हो जाए, क्योंकि ये रेसिपी जो है वो शुगर बीपी वालों के लिए, बच्चों के हेल्थ के लिए, डाइटिंग करने वालों के लिए और बड़े बुजुर्ग के लिए बहुत बेस्ट रेसिपी है, क्योंकि सिर्फ दाल और आटे से बनी हुई रेसिपी है तो सारे लोगों को ये कुछ ज़्यादा ही पसंद आएगी। तो प्लीज़ ट्राई करना मत भूलिएगा और लाइक शेयर करना ज़रूर कीजिएगा। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिएगा।